हालो स्टूडन्स आपना जो ही रहा छे यूनिट नमबर टू इलेक्ट्रिकल कम्पोनन्स टूल्स एन्स्टूमेंट्स सो उसके अंदर हमने अभी तक यहां तक हमने देखा था है और प्रिवेस वीडियो से हमें जो स्टार्ट किया था वो था नया टॉपिक मेजरिंग इंस्टूमेंट सो इलेक्ट्रिकल कॉण्टेटी बहुत सारी आती है वॉल्टेश मानलो करण्ट मानलो रइट उसको मेजर करने के लिए जो यूज होता है उसको बोलते है मेजरिंग इंस्टूमेंट सो हमने जो लास्ट वीडियो है उसमें हमने देखा था एमीटर एंड वाल्ट मीटर के बारे में देखा था राइट उसमें भी AC एंड DC आता है राइट सो दो टाइप के थे कौन-कौन कसे थे जो DC था वो कौन सी टाइप का आता है PMMC पर्मेनेट मेगनेट मोविंग कॉईल और हमने जो देखा था वो कौन सा था आयरन टाइप का राइट सो हमने मलब वो रिपल्जन टाइप में देखा था उसमें अट्रेक्शन भी आता है हमारे बुक में था रिपल्जन एक हमने देखा था दोनों की जो है कंस्ट्रक्शन वो सेमी आती है सिप क्या-क्या चेंजिस आते हैं वो भी मैं बता था आज हम स्टार्ट करेंगे नया क्लीप ओन मीटर के बारे में हम देखेंगे आज रैट इसको क्लीप ओन मीटर को ट्लैंप मीटर भी बोलते हैं रैट तो आज हम इसके बारे में देखेंगे तो देखो यहाँ पर जो यह figure है यह वाली यह किसकी है clip on meter की और यह जो है वो multimeter का यह simple एक block diagram दिया हुआ है दिखते हैं ऐसे नहीं है वो actual में कैसा दिखते है वो मैं video के end में आपको मैं बताऊंगा कि कि start के दिखते हैं तो अब आपको पता चलेगा कि हाँ यह तो मैंने देखा है अब देखो पहले हम बात करते है clip on meter के बारे में तो यह जो है हमारा clip on meter का एक simple से diagram दिया हुआ है कि उसमें किस तरह से arrangement होती है तो क्या लिखा हुआ है देखो clip on meter चलो पहले यह बता देता हूँ clip on meter use कहां पे होता है तो कोई भी हमारा conductor है मान लो हमारा जो wire है उसमें से ac current alternating current जो pass होता है न उसको measure करने के लिए यह use होता है और वो भी without breaking the conductor अभी हमने last time एमिटर देखाया तो एमिटर को connect करने के लिए उसको wire conductor को cut करके के उसको connect तो करना पड़ेगा लेकिन यहाँ पे जिस wire में से आपको चाहिए current pass हो रहा है वो वो wire को सिर्फ यहाँ पे रखना है यह बीच में यह जो portion रहता है उसमें आपको सिर्फ रखना है तो यह wire को cut करने की या wire को कहीं पे connect करने की भी जुरूरत नहीं पड़ेगी direct हमें रेडिंग में लगा वो कैसे आता है वो हम देखेंगे तो उसमें होता क्या है देखो क्लिप ओन मीटर इजर बार टाइब प्राइमरी एन स्प्लीट कोर टाइब ट्रांसमर में रस यह हमारा क्या है को और उसके अंदर हम जो काईल है और उसका जो बोलैं तो वह स्प्लिट है देखो यह प्राइमरी है और यह क्या है हमारा सेकंडरी बाइबर प्रास्मी करने द्वित्यों अपने कहा है चैने एड़ी दे ओके सो यह कोईल ही है यह यह आप वाइंडिंग बोलो ओके सो इट इस यूज टू मेजर अल्टरेटिंग करन ओके यह यूज कहां पर होता है क्या मेजर करने के लिए यूज होता है तो बाइबर अल्टरेटिंग करन बाइबर चे एसी करन ने मापवा माटे यूज थाई छे यह सामाधी पसा थाई तो आपवा माटे यूज थाई छे अने एपर वाहक ने कापया वगर यहने कट करिया वगर ओके सो विद्धाओट ब्रेकिंग दी कंडक्टर वी कें डायेकली मेजर दी करन फ्लोईग थू दी कंड़क्टर there is one laminated core whose one limb can be opened with the help of handle and spring so यह जो है ना यह core की जो limb है ना यह यह core है हमारा राइट उसकी यह दो limb है यह और यह उसमें क्या होता है यह limb क्या होती है ओपन होती है किसकी मदद से यह handle है यह आप handle को press करोगे तो यह जो है ना वो open हो जाएगा मदलब यह limb यह यहाँ पर connect रहता है ऐसे ओके ऐसे होता है आप यह handle को press करोगे दबाओगे उसको तो यह open हो जाएगा राइट open हो जाएगा तो हम क्या करेंगे जो भी wire में से हमें जो भी conductor में से हमें करना है करन उसको हम अंदर डाल देंगे यह जो काली जगह देख रहे हैं बस उसमें बाद में हम handle को release कर देंगे छोड़ देंगे तो फिर से यहां पर फीट हो जाएगा ओके अब एक बार हमने wire को अंदर डाल दिया कैसा डाला वह पता चला कि यह handle को press किया तो यह यह limb open होगे मतलब यह open हो गया तो इस में से wire हमने डाल दिया बीच में जो gap है उस में से है सो दो वायर तू वीच्ट करन फ्लोईंग हैस तो बी मेजर इस इंसर्टे इंटो दिक को बाई ओपनिंग द लिम बाई कि प्रेसिंग द हैंडल and then the handle is release जो मैंने बूला वो के handle को press करें कि यह open होगा वायर को अंदर डाल दो तो उसको प्लिस कर दो तो यह फिर से बंध हो जाएगा वायर अंदर हो जाएगा राइट यह लिखा है बात में क्या होता है चब यह वायर अंदर से जाएगा तब होता क्या देखो यह वायर में से क्या पास होगा करन्ट पास हो रहा है करन्ट पास होगा तो क्या जन्रेट होगा flux यह core के अंदर क्या जन्रेट हो जाएगा flux जन्रेट हो जाएगा यहाँ पर लिखा भी है देखो the flux is produced in the core due to the current flowing through the wire which becomes the bar type single turn primary winding ओके तो यह core में क्या जन्रेट होगा flux जन्रेट होगा तो वो क्या बन जाएगा हमारा एक यह देख रहा है नहीं एक primary winding बन जाएगी हमारी single turn की उसके अंदर एक ही turn होगा coil में हम wound करते है ना number of turns तो यहाँ पर है नहीं लेकिन यह बन जाएगी कब बनेगी जब इस में से current पास होगा तब यह कोड के अंदर क्या प्रोड्यूस होगा flux बराबर आपने जो हो तो आप फ्लक्स जन्रेट था से बराबर एक बार टाइप नहीं मनलब आई रहा है इस सिंगल टन आप लोगों थे जासे प्राइमरी वैंडिंग कोईल जेह बराबर इबन जासे सब्दू दू दर अल्टरेटिंग फ्लक्स द एम्फ इस इंद्यूस इन्दे इन्दे सेकंडरी मैंडिंग होग है इसके अंद्र फ्लक्स अभी जनरे तू इम्फ इंद्यूस होगा ये 12 क multip फोस किसके अंदर ये सेकंडरी वैंडिंग के अंदर यहां पीए दिखाए ज़्य सेकंडरी वैंडिंग तो वह one कि होती यह कोर के उपर यह की होती है राइट सो पता चला अभी सो यहां से करन्ट फ्लोव होगा तब कोर के अंदर फ्लक्स जन्रेट होगा एंड इस बिकम अ सिंगल टन बार टाइप प्राइमरी वाइंडिंग एड उसकी वज़़से यह में फिन्यूस होगा किसके अंदर यह सेकंडरी वाइंडिंग में यह में फिन्यूस हुआ तो सेकंडरी वाइंडिंग के साथ यह क्या क्नेक किया हुआ है यह लिखा है मतलब उसका मतलब क्या है एमिटर ओके तो वह कितना करन्ट होगा वह यहां पर मेजर करेगा यहां पर लिखा है एस दे मिटर इस यह मिटर हमें बताएगा सो आ गया कि यह वायर को हमने कहीं पर कनेक्ट किया कहां से हमने कट किया नहीं किया डायरेक्टली हमें आंसर मिल गया राइट यह हुआ क्लिप ओन मीटर के बारे में बहुत इजी है ऐसे यहां पर गुज्राती में लिखा है क्लिप ओन मीटर ए बार प्रकार नी प्राइमरी वाडू स्प्लिट कोर प्रकार नों कर ट्रास्परमर छे बाबर आपने जी जरिते जोई गया है अहीरुआ आ एक आपना कोर बार छे बाबर छे एनी अंदर आ सिंगल टन प्राइमरी वाडिंग अईये बन से स्प्लिट टैप में लेके भाग मावे चाहिए तेनों उप्योग वाहक माथी पसाथ थतो अल्टरनेटिंग करंड वाहक ने ब्रेक करिया वगर मापी सकाई छे बाबर छे आपने जी रितना वाद करिये जी क्लिप ओन मीटर माँ एक लेमिनेटेट कोर छे जेनों एक लिम ह दबावाथी खुले छे एला आपना हैंडल न आपने डबावी शू तो आज एक चैनार लिम एक खुली जेसे पछे एनी अंदर आपने शू नाखोनों छे वायर सो जे इंसुलेटेड वाहक माधी पसाथ थो तो अल्टरेटिंग करन मापवान होई ते वायर कोनी अंदर आवे ए रिते दाखल करी हैंडल ने रिलिस करवा मावा छे बराबाचे कोर माँ फ्लक्स ऊत्पन थाए छे आणै सेकंडरी वायर निलिकमा सू थसे EMF फ्लक्स प्राइमरी माणी से धासे प्लक्स प्राइमरी मा अने केटलो करण छे ये मापी लेसे तो देव आज फिगर छे येसों छे तमारी क्लिप ओन मीटर मीचे बराबचे आएक डिजीरल टाइप नू छे आएना जे बदा गना बदा फंक्सन छे एना सिलेक करवा माटे आपपा माई वोई छे अना तम्हें प्रेसकोर आ तमारू हैंडल छेंगे प्रेसकोर एटला आसों थसे आए बाग ओपन थसे एन यंदर आपड़े ये वायर माथी आपड़े क करवा पड़ से नहीं वाहक नंबर आवग तो आएक एक्ट्वल फिगर छे तमारा क्लिप ओन मीटर ने चाला तो आपने नेक्स्ट जो इस हूं मल्टिमीटर राइट सो मल्टिमीटर उसका नाम मल्टिमीटर क्यों है पहले दो हमने अभी तक देखा करन्ट मेजर करने के ल बराबर ता बद्धा मात अलग-अलग आपने इंस्टुमेंट यूज करिए एना कत्ता यह हूं करिए तो कोई एकक जहूं बनाविए एकक जहूं मीटर बनाविए कि एक करन्ट पर मेजर कर से वाल्टेज पर मेजर कर से एसी और डीसी बनने हूं त्यार पच्छी रजिस् करन्टेटी गणी बदी इलेक्तिकल निमेजर कर से मैं dal में तततीम आपन मेजर कर से मकले मिटर फिथ. प्रवाहनों मापन करें छे वाल्ट मीटर होई तो यह सूं कर से थे खाली वाल्टेज समझ पड़ी स्वा एक कज मीटर छे के एक गणी बदी कॉंटिटी नूं बेजर करें छे एतले एक सूं के वाई छे मल्टी मीटर के वाई छे बराब तो आएक सिंपल डायाग्राम मेजर करेंगा वह कैसे देखो अभी यह इंपूट में कोई भी कॉंटिटी मेजर करनी है वह है यहां पे अंदर एक स्वीच सी होगी उसका प्रोटेट करोगे जिसके साथ करेक्ण करोगे जो मेजर करना है वह आप कर सकते हो तो यह डीसी वी लिखा मतलब डीसी दिवाइडर के अंदर महला वॉल्टेज दिवाइडर क्या करेगा यहां पे जो भी वाल्टेज की वैल्ली होगी डीसी वाल्टेज की उसको थोड़ा कम कर देगा ओके ना नहीं बनाए देशे और उसको कहां पर बेज़ेगा पीम एमसी टाइप माइक्रोमिटर में लेयों त्यम्ति तुम네 चालो गतनी से कपने के क् अलोगॉर्ट बूलो के ऐIl चेह ताAgा पुर्थ मुझत्य गिौनरी से जैना गरें मासी पहला पूर्थ दिचान संवीनले और रित अंग्य долे करने किArc does जुरी हाल से रहलने प्रेचितल के दिश्टलिज करी तो आपने डायरेक याहार इतना है अ इतना है आए डीजिटल दीखा से बराबर चाहिए तियार पहिंत आपने तक दाणोग के आएसी वॉल्टेज मेसर करू अचे मैं हो आपने स्वीच कने पहिंक करते हो यह टे पहले क्या जासे रेक्टिफाइर मां आपकर न सुंझत एसए डी सी वॉल्टेज मां करसे रामFit ड़र अंहीं आपने सू करीिसू अठीफाइर यूज करीक्पर सूं शें के जर एसी वही ने याम धी सी मां रूपा अंतर करवानों सो रेक्टिफार के यूज करके हम AC वाल्टेज को किसमें कनवर्ट करेंगे DC में and then उसको वाल्टेज डिवाइडर यह जो है ना बस वैसे ही सर्कीट में से हम पास करेंगे मतलब उसकी वैल्ले को कम करेंगे and वह पास होगा यहां से तो यहां पर वह मेजर हो जाएगा डिजीटल चाहिए तो उसके बाद क्या होगा एडिजीटल करनोट हो जाएगा and वह डिस्प्ले हो जाएगा तो यह 2 मेजर हो गए AC वॉल्टेज अब DC वॉल्टेज बाद में हमने करन चाहिए मानों यह DC करन है राइट सो DC करण कैसे मेजर होगा तो यहां पर क्या होता है संट कनेक्ट किया होता है ओके सो एक लोड होता है मानलो उसमें से करण पास होगा तो उसके अंदर से जितना वाल्टेज ड्रॉप होगा एक रसिस्टनसी होता संट में, कितना वॉल्टेज ड्रोप होता है, जितना वॉल्टेज ड्रोप होगा, वो यहां पे जाएगा, पर जितना वॉल्टेज ड्रोप होगा, वो कितना होगा, करन जितना ही होगा, उसके प्रोपर्शनों में होगा, बराबर जे, समझ पड़ी, ज जर्ण माँनी पसाद था से त्यार है वोल्टेज द्रप जे भी मलचे ये सू आई करंना सब्रामार मां होई चे बराबर धो ये वोल्टेज मां मड़ी गया पने तो ये इंये मेजर थे ज़से आणने त्यार पची ए एनालोग टू डिजिटर मां जासे बराबाजे चालो तो त्यार पची सोंचे next अपड़े रजिश्टर मेजर करवानों छे आर अवरोदक तो एने अपड़े आर इते कनेक करवानों छे कोनी साथे ohms कन्वाटर मां मतलब सुंवाई चे एमासुं करवा मां आवाँ चे के एक fix current ने pass करवा मां आवाँ चे एने value fix राखवा मां आवाँ चे बराबर अने एमादी pass आर करवा मां आवाँ चे तो voltage drop जोवा मां आवाँ चे तो तेना अदे current ने value के भी होई चे fix होई चे बराबर अने voltage drop माले तो ohms स्लोप थे आपने आर मड़ी जैसे तो कितला वैल्यू नो कितली किम्मत नो आपड़ा और दक छे यह आपने खबर पड़ी जैसे बराबर यह पाची सेम फोसस्ता से खाला यह बदला से दरेक कॉंटे डिवाइस के स्टार्टिंग मां सूं करवानों चे सो देखो यहां बहु झाला से सकती काउड़ आपात्यूगड घुप झाला से मां समय सूं ट' कितला से सबbor़ आạnh करड देखो थे स्टारा म सकतीग झाला degल्यूप अप्राइस तो यहां पर जो है न क्या चाहिए एक वाल्टेज ही चाहिए वह भी DC में कम वैल्यू कराई तो वह एक कोईल में से पास होगा बनाव पर्मेनन्ट मैंगनेट मुविंग टाइप की कोईल में से तो उसको मेजर करेगा की कि की समझ महा रहा है तो यहां मैं आको बताता हूँम इक मल्टिमीटर के बारे में लिखा है है कि थ्ट्राव में हैं देखो उससे बाद हमने बोला कि अझान मेजर करेगा संद स्वाइब्स करेगा उसके बाद ट्रांजिस्टर उसमें अगर डायोट, ट्रांजिस्टर, SCR तो ट्रांजिस्टर दो टाइप के आते है एक तो NPN टाइप के आते है दूसरा आता PNP टाइप का तो उसका टेस्टिंग करना हो वो भी मल्टिमीटर में होता है यह बुक में लिखा नहीं है लिकिन आप लिख सकते हो कि मल्टिमीटर can be used to measure the voltage, current and resistance और अलसो used to test the NPN and PNP transistor अलसो बराबर छे सो मल्टिमीटर नो उप्योग voltage, current अन्ने अवरोधना मापन माटे करवा माँ आवे छे आर इतना पॉइट माँ वियस्तित लखवानू बुक मा आई पूछे उट लखवानू जरूर नथी आपने समझे लेवानू क्या वस्तु शुहाना माटे यूस थाई चे के वू आवे छे बराबर आपने ब्यत्तों पॉइट एड़ कर देवाना NPN transistor औने PNP transistor नो testing पर multimeter थी करवा माँ आवे छे अब देखो multimeter दो टाइप के होते हैं पहला आता है analog multimeter दूसरा आता है digital multimeter so analog हो तो हमें direct reading मिलेगा scale पर ऐसा यह pointer होगा वो गुमेगा तो हमें reading देगा digital होगा तो क्या करेगा जो भी यहां पर आएगा वो analog आएगा तो analog to digital क्या कर देगा और वो यह ऐसी display आती है उस पर हमें reading देगा right so multimeter मां 3 terminal होए छे यह लाइक हो छे एक common black color होए छे बरबा काडा color होए छे बी जो voltage oblique A मतलब current oblique ohm मतलब register आई unit लाइक हा छे बर बर बी मतलब voltage A मतलब current और ohm मतलब register जो measure करवान होई तो आपड़े आमा connect करवान हो rate कलो नो वायर होई तेने black कलो नो वायर होई तेने आपड़े common मा राखवान हो बडबा अन्य त्री जो छे 10 ampere DC तो जो current आपड़ी वेल्यू नो होई DC होई तो आपड़े current ने जे लाल कलो नो वायरास है तेने आपड़े आमा राखे सो बडबा सामन्य अरी ते multimeter बदा इलेक्टिकल पेरामिटर voltage ना स्वरूपमा माँपे छे मैं तमने के उद्या so current होई रजिस्टर होई के AC होई के DC आपड़े एन्ने voltage ना स्वरूपमा आपड़े एन्ने तो पछे मापी लेसे आने जे आपड़ा voltage माँ स्वरूपमा कन्वर्ट करीशू ए एना जे current होई बैरबर चे अथ्वातो resistance इना सब प्रमाण मासेटले अपना answer perfect मासे so AC voltage नो माँपन के उरीते थाई तो प्रथम AC voltage ने rectifier ने मदद थे DC DC माँ फेरावा माँ आवाँ चे मैं तमने के उते हम AC voltage होई तेने आपड़े DC माँ रूपा अंतर करवानू साना मदद थी rectifier ओके और वो DC voltage को हम किसमे से पास करते हैं voltage divider voltage divider मतले voltage को divide कद देगा उसको कम कद देगा DC voltage ने ओची किम्मत वाड़ा signal माँ फेरावा माँ आवाँ चे और आ सिगनल ने analog to digital converter नी मदद थी digital signal माँ फेरावा माँ चे त्यार बात ते display उपर दर्सा माँ चे आब दो भूक मा ना थी लख्यू पर मैं बोल लियो हो तो कि क्यों रित करवा माँ चे सो यह DC होता है voltage तो हमें DC DC voltage ही चाहिए यह AC था तो उसको हमने पहले DC में करवाट के यहां पर आल्डेडी DC है तो उसको voltage divider में से पास करेंगे और उसकी कम value वाला signal में convert कर देंगे और measure करके यह ना लग तो DC तो सेम ही यह बाद में यह current तो कोईपण एक current अपना मापव अच्छा आपना नधी कबर केटलो अच्छे तो उसको क्या करना पड़ेगा current to voltage converter की help से current को कम signal वाले में convert करना पड़ेगा तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमने देखा यह कि क्संट में से पास करना पड़ेगा और उसमें से कितना voltage drop होता है वह देखना पड़ेगा voltage drop होई छे current काया प्रमार महा है सहब्रमार महा होई छे अवरोधनों मापन करवा माटे अचण current source द्वारा अवरोध माथी प्रवाने पसार करवा माँ छे बोला वो कि resistance आपको measure करना है कितनी value के वह पता नहीं है तो उसमें से हम एक constant current एक ही value के current पास करेंगे और measure करेंगे voltage drop कितने होता है ओके तो यह जो figure है वह किसकी है multimeter की है क्यूंकि यह सारी quantity को measure करता है आपको दिखाए देगा यहाँ पे से एक तो एक red है and black है तो जो मेरा बताया जैसे तीन यहाँ पे point होते है न में terminal तो देखो यह common है यह com लिखा है वह black color तो यह black color का जो है न वह यहाँ पे insert करना है और rate color का आपको voltage current या register measure करना तो यहाँ पे 10 ampere DC current measure करना है तो यह rate को rate को यहाँ से निकालके यहाँ पे connect करना है तो यहाँ पे यह जो है दिया हुआ है एक pointer उसकी उसको मलब rotate कर सकते है set कर सकते है हमें क्या measure करना है मानलो के हमें यह voltage measure करना है वह भी AC में तो यह range दी है अभी मानलो के आपको 20V की range दी है वह 20V तक measure करेगा अभी आपका voltage 50V है तो आपको range ज्यादा करने पड़ेगी पहले यहाँ पे था बाद में यहाँ पे कर दो यहाँ पे DC voltage measure होता यह range के आपको वह घुमाना रहता है यह current यहाँ पे measure होता है यहाँ पे resistance measure होता है अब यह जो दिया हुआ है यहाँ से हम PMP and NPN type का transistor है उसको test कर सकते हैं और एक बात बोलू के multimeter का use देन और एक भी है continuity measure करने के लिए हमारी कोई भी circuit है कि अभी कुछ चल नहीं रहा instrument कोई हमारा device हम उसको repair करेंगे तो पहले तो वह देखेगा कि अभी क्या उसके अंदर बहुत सारे component होता है कौन सा component damage हो गया है वह कैसे measure करेंगे कैसे पता चलेगा हर एक जो line होती है न उसकी continuity वह चेक करेगा अभी continuity नहीं आएगी तो पता चलेगा कि यहां पर कुछ ना कुछ problem है राइट सो इस तरह से multimeter continuity check करने के लिए भी यूज होता है PNP NPN transistor को test करने के लिए भी यूज होता है resistance measure करने के लिए भी यूज होता है voltage and current यह बहुत सारी quantity को measure करने के लिए यूज होता है इस लिए meter को क्या बोला जाता है multimeter इस type का दिखता है कोई बार है न black color का होता है वह depend करता है कि कौनसी manufacturer कमनी है वह manufacturer पर depend करता है किस तरह से बाहर का model बनाते है लेकिन अंदर से तो क्या होता है सब कुछ सेम ही होता है के रिंग सो आज हमने देखा यह clip on meter and multimeter के बारे में सो next वीडियो में हम next देखेंगे यहां तक हम आये अब इस्ट में यह energy meter tester और cathodal oscilloscope यह पहुत आइंपी है ओके तीनों जो बाकी है वह हम next वीडियो में देखेंगे